यह प्रिशाद है मा दुर्गा जी के चौथे स्वरूप मा कुश्मानडा जी का तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले लेंगे हम एक mixing bowl जिसके अंदर हम सारे अपने ingredients को mix करेंगे तो सबसे पहले हम डालते हैं थोड़े से ड्राइफ्रूट्स ड्राइफ्रूट्स में आप अपनी पसंद से कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो जो आप माताजी को भोग लगाना चाहते हों वो सारे पसंद के आप ड्राइफ्रूट्स डाल सकते हैं और इसमें मैंने के अब फोड़ी सी क्रश इलाइची भी डाली है . यहां पर मैंने लिया है 1-1,5 जमच नाइवल का बुराधदा या फिर जो सूखा नाइवल का का पावडर होता है , सब्सक्राइब का जे आया है , उब का भकूर में लिया है , एक से और मिक्स पावड़ मिल्क पावडर ठालन तोड़ी से दो तीन चममच, हमारे पास गिसा हुआ नारियल यह ड्राइ कोकुनट है और है हमारे पास मिल्क पाउडर, अब यह हमारे पास फलहारी आंटा जो सब जगे मिल जाता है आसानी से वृत की दुनों में तो और नवरात्रों में तो यह बहुत ईजी ली मिल जाता है तो यहां इम एक कटोरी डाला है फलहारी आठा, अब सारे जो सूखे जो इंग्रिडियंट्स जो हम मैंने लिए हैं, उन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, गुमा के इन्हें अच्छे से मिला देते हैं, अब यहां मैं डालने वाली हूँ, एक कटोरी ही काजु का पेस्ट अब ये काजू का पेस्ट मैंने हलका दरदरा ही पीसा हुआ है ताकि जो काजू की पीसिस है वो थोड़ी आएंग जो हम माताजी का भोग बना रहे हैं जो हम मीठा चीला बनाने जा रहे हैं उसमें ये दरदरे थोड़ी पीसिस खाने में लगें काजू की आएंग मुं में त अब धीरे-धीरे करके हमने एक कटोरी दूद लिया है अब धीरे-धीरे करके इसको हम पेते बनाइए छोड़ा थोड़ा दूद ही डालेंगे अगर की साहरे दूद्ध ही डालेंगे तो लंपिन बन जायेंगे और फिर घूलना मुश्किल होगा तो धीरे-धीरे करेसे dir गुमा गुमा के सारे लंप्स को हटा दीजिए अब थोड़ थोड़े आपको देख रहे हैं ये ड्राइफ रूट्स हैं लंप्स नहीं है इसमें अब इसकी कंसिस्टेंसी को आप अपने चीले के हिसाब से इसको मैनेज कीजिए अगर आपको यह लगता है कि यह थोड़ा पत अब चीनिना लेगा मैने टेस्स के साफ से इसलिए कहा है क्योंकि कई लोग कम मीठा खाना पसंद करते नहीं कई जादा खाना पसंद करते हैं तो मैंने यहाँ पर आदी कटोरी चीनी ली थी लेकिन उसमें से भी मैने थोड़ी से बचा दी है और बाकी मैंने चीनि इसमें इसको अच्छे से घोलिए, मिक्स कर दो, सारी चीजों को, चीनी वगेरा, अच्छे से मिक्स हो जाए, अब जब ये अच्छे से मिक्स हो गई है, उसके बाद हम इसे 10 से 5 मिंट के लिए इसको ढग के रख देते हैं, ताकि सारे जो फ्लेवर हैं, वो एकदम से अच्छे से मिक्स हो जाए, इसका फ्लेवर और एनहेंस हो जाए, तो देखिए, 10 मिन के बाद, ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसकी जो कंसिस्टेंसी है, वो देखिए, बिल्कुल लाइक डोसा बैटर जैसे होता है, जैसे उसमें यूज होता है, वैसा ही हमें इसको चहिए, ना जादा बहुत पतला हो, ना बहुत ही जादा गाडा हो, इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छे वाले, चीले बनके हमारे तयार होंगे, अब यहां हमने नॉन स्टिक पैन लिया है, और नॉन स्टिक पैन में मैं थोड़ा सा गी डालूँगी, और स्प्रेड कर दूँगी अच्छे से, आप चाहें तो ओइल में भी बना सकते हैं, लेकिन ओइल से बैटर है कि आप गी में बनाएए, गी में इसका स्वाद बहुत अच्छा होगा, इसको हम डीफ्राइ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डीफ्राइ नहीं करूँगी, इसे मैं ऐसे ही कम घी में इसमें हम बनाएएंगे, तो इस तरह से एक चमचाम ने लिया, और इसे धीर इसे हलके से, बिलकुल हलके हातों से इस तरह से फैला लिया है, अच्छे से स्प्रेड कर दें, इमली सब तरफ और जब यह स्प्रेड हो जाएगा, उसके बाद इसको मीडियम गैस पर ही रखना है, बहुत तेज नहीं रखना है, बहुत स्लोप है भी नहीं रखना है, अब इसे ढखके रख देंगे एक मिन्ट के लिए, एक मिन्ट आप ढखके रखेंगे, इससे क्या होगा, उपर से भी पक जाएगा हलका सा और नीचे से भी हो जाएगा, यह देखिए, उपर से इस तरह से बहुत अच्छे से पक चुका है, अब इसे फ्लिप करें, और इसको प्रेस करकर के इस तरह से से किये, बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बननेगा यह, और बहुत बहुत अच्छा इसका एक फ्लिवर आएगा, अब देखिए, मैं दूसरा एक बर फिर से बना के आपको दिखा रही हूँ, तो यह डाली एक चमचा, और इस तरह से हलके हाथों से उसको वापस से पैला लीजिए, अब इसको फिर से वापस से एक मिनिट के लिए ढख के रख दें, ताकि उपर से भी अच्छे से थोड़ा पक जाए, और इस से देखिए, पक गया है उपर से, अब इसको फिलिप कर देजिए, पीछे से देखिए, अच्छा साब एकदम अच्छे कलर से पक चुका है, अब इस तरह से ही प्रेस करकर के इसको हम इस साइट से भी अच्छे से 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 शेक लेंगे, यह बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं, बनाने में बहुत आसान हैं, बहुत क्रिस्पी होते हैं, एक देखिया हमारे चीले मा कुश्मांडा जी का भोग तैयार है, आप इसे बनाएं उस दिन, मा को भोग लगाएं, आप भी खाएं, यकीनन यह आपको बहुत पसंद आने वाला है, बहुत टेस्टी लगे गया यह आपको, तो एक बार जरूरी से ट्राइ करें, वीडियो देखने के लिए थाइंक यू सो मच,